नमस्कार दोस्तों, Rekha Das ब्लॉग में आप सभी का स्वागत है। आशा करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज मैं आप लोग के साथ पुदीना नींबू पानी की वीडियो शेयर करूँगी। इस तरीके से आप ये पुदीना नींबू पानी बना के एक बार ज़रूर पीजिएगा, ये पीने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है। तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो देखिए, थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने दोस्तों में मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। तो चलिए देरी ना करते हुए वीडियो शुरू करते हैं। तो पुदीना नींबू पानी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है एक कप पुदीना के पत्ते। चाहिए हमें दो नींबू। तो नींबू को काट के मैं रस को निकाल लूँगी। तो मैंने नींबू का रस निकाल लिया है। अब हम ले लेंगे मिक्सी का जार और पुदीना के पत्ते को मैंने अच्छे से धो लिया है। डाल देंगे हम। इसमें हम डालेंगे नींबू का रस, साथ ही हम डालेंगे यहाँ पे एक कप ठंडा पानी। एक चम्मच हम डालेंगे यहाँ पे भुना हुआ जीरा। आप भुने हुए जीरे का पाउडर भी यूज़ कर सकते हो। तो हल्का तवे में हम जीरा को भून लेंगे। साथ ही डालेंगे दो चम्मच चीनी। चीनी डालने के बाद हम डालेंगे यहाँ पे करीब एक कप पानी, ढाई सौ एम एल। साथ ही डालेंगे नमक स्वाद अनुसार। तो एक चम्मच मैं काला नमक डाल रही हूँ यहाँ पे। जार को हम बंद करेंगे और अच्छे से पीस लेंगे। अच्छे से मैंने पीस लिया है। अब हम डालेंगे आधा कप यहाँ पे ठंडा पानी। आप यहाँ पे आइस क्यूब भी यूज़ कर सकते हो। अब हम इसे एक बार मिक्स करेंगे और अच्छे से छान लेंगे एक बार। अब हम एक छन्नी ले लेंगे और एक बाउल ले लेंगे और इसके हम छान लेंगे। जो भी इसमें जीरा और पुदीना के चंक्स रह जाएगा वो छन्नी में ही रह जाएगा हमारा। देखिए इस तरीके से हल्का प्रेस करके इसे निचोड़ लेंगे। तो फ्रेंड्स, तैयार है हमारे बहुत ही टेस्टी ठंडा ठंडा मसाला पुदीना पानी। इसे हम एक ग्लास में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो डाल लेंगे हम, डालेंगे दो से तीन इस तरीके से नींबू के स्लाइस। ऊपर से मैंने एक नींबू के स्लाइस इस तरीके से सजा दिया है और डाला है मैंने अंदर एक पुदीना के पत्ते। स्ट्रॉ डाल देंगे। तो तैयार है हमारा बहुत ही टेस्टी मसालेदार पुदीना नींबू पानी। तो इस तरीके से आप एक बार इसे बनाइए, पीजिए, फिर मुझे बताइए कि आप लोगों को कैसा लगा। अच्छा लगे तो लाइक कमेंट के साथ दोस्तों में शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल में अगर आप नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो नए वीडियो के साथ हम फिर से मिलेंगे, तब तक अपना ख्याल रखिएगा और चेहरे पे हमेशा स्माइल रखिएगा।